मोतीचूर के लड्डू, कोई भी फेस्टिवल हो, हम भगवान को मोतीचूर का लड्डू चढ़ाते ही हैं। और वैसे भी गणपति बप्पा का तो फेवरेट ही है लड्डू, ये तो आप सब जानते ही हैं। तो आज मैं सोची कि आप लोगों के साथ मोतीचूर के लड्डू की रेसिपी शेयर करूं। मोतीचूर के लड्डू या फिर बूंदी के लड्डू, आप जो बोलना चाहे आप बोल सकते हो। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी मोतीचूर के लड्डू की रेसिपी। बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है। तो चलिए हम मोतीचूर के लड्डू बनाना शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। मोतीचूर के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे चीनी का चाशनी। तो मैं यहाँ पे एक गिलास पानी एक बर्तन में डाली हूँ और इसके बाद मैं इसमें एक कप चीनी डाली। फिर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और गैस को हम हाई फ्लेम करके पकाएंगे। चीनी का चाशनी जल्दी बन जाएगा। तो यहाँ पे देखिए चीनी घुलने तक पहले हम इसे पका लेंगे। अभी आप देख सकते हो चीनी के चाशनी में अच्छे से उबाल आने लगा। तो एक बार हम इसे चम्मच से इस तरीके से मिला देंगे और अभी हमें फ्लेम को थोड़ा सा लो कर देना है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो इलायची कूट कर मैं डाली हूँ। इलायची का छिलका भी मैं डाल दी हूँ, आप चाहो तो इसको हटा भी सकते हो। इसके बाद हम इसमें डालेंगे ऑरेंज कलर का फूड कलर। इसके बाद फिर हम इसे अच्छे से मिला देंगे। फूड कलर डालने के बाद हम इसे चार से पाँच मिनट तक अच्छे से उबाल आने तक पकाएंगे। हाई फ्लेम पे ही पकाना है ताकि चीनी का चाशनी जल्दी बन जाए। इसका चाशनी जो है ज़्यादा गाढ़ा हमें नहीं करना है। ऐसा नहीं है कि एक लाइन आने तक हमें इतना चट चट जो करता है ना उस टाइप से हमें नहीं बनाना है। बस हमें हल्का सा ये गाढ़ा हो, बस उतना ही करना है। तो लीजिए चीनी का चाशनी बनकर रेडी है। तो अब हम बनाएंगे बेसन का घोल। तो यहाँ पे एक बर्तन में मैं एक कप बेसन ली हूँ। बेसन आप अपने अकॉर्डिंग लीजिए, आपको जितना लड्डू बनाना है उस अनुसार आप बेसन ले लीजिए। तो मैं यहाँ पे एक कप बेसन में दो चुटकी भर बेकिंग पाउडर डाली हूँ और फिर हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी आप अपने अनुसार डालिए कि कैसा कंसिस्टेंसी होना चाहिए। अगर आपको मोटा बूंदी बनाना है तो आप थोड़ा सा गाढ़ा बेसन का घोल रखिए और अगर आपको छोटे-छोटे बनाने हैं बूंदी तो आप बेसन का जो घोल है उसको थोड़ा सा पतला रखिए। देखिए मैं इस तरीके से रखी हूँ और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए फिर हम इसमें फूड कलर ऐड करेंगे। फूड कलर मैं डाल रही हूँ, अगर आपको फूड कलर मतलब ऑरेंज कलर का नहीं बनाना है तो आप इसको ऑरेंज कलर को हटाकर आप सादा जैसे बेसन का कलर होता है बस उस कलर में भी आप बना सकते हो। तो ये देखिए बेसन का घोल बनकर रेडी है। इसका कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरीके का होना चाहिए छोटे-छोटे बूंदी के लिए। इसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैं रिफाइंड ऑयल डाली हूँ और यहाँ पे देखिए पूरी छानने वाला छन्नी ली हूँ। इसके ऊपर से एक चम्मच से मैं ना बेसन का घोल डाल रही हूँ और इसे इस तरीके से ठक ठक करते हुए मैं हर तरफ छन्नी को इस तरीके से घुमा रही हूँ। घुमाते हुए हमें डालना है ताकि हर तरफ बूंदी गिरे।
अगर आपको इसे छोटा बूंदी बनाना है ना तो थोड़ा सा जाली जो है ना इसका थोड़ा सा छोटा करके आप छोटा वाला छन्नी से भी आप छान सकते हो। तो इसी तरीके से हमें सारे बूंदी को अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैं इसमें डाल दी हूँ और इसके बाद हम इसे एक मिनट तक मीडियम लो फ्लेम पे पकाएंगे। अच्छे से पकाना है इसे हमें ताकि थोड़ा सा कड़क हो जाए। तो स्पैचुला से इसे हम पहले हर तरफ इस तरीके से मिला देंगे और एक मिनट तक हम इसे ऐसे ही रहने देंगे। तो अभी आप देखिए एक मिनट तक मैं इसे ऐसे ही रहने दी थी और इसके बाद हम इसे छन्नी से उलट पलट कर लेंगे ताकि हर तरफ अच्छे से ये फ्राई हो जाए। अभी आप देख सकते हो ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो इस तरीके से हम छान कर इसे निकाल लेंगे। इसका जो भी एक्स्ट्रा तेल रहेगा वो इस तरीके से निकल जाएगा। अब हमें क्या करना है, एक प्लेट में इसे निकाल लेना है। तो ये देखिए परफेक्ट बूंदी बनकर रेडी है। तो इसी तरीके से हम सारे बूंदी को छान लेंगे और तेल से इस तरीके से हमें छान कर, या फिर आप चाय वाला जो छन्नी होता है ना उससे भी आप निकाल सकते हो। तो यहाँ पे देखिए सारी बूंदी को मैं तेल में छान ली हूँ। ये देखिए कोई छोटा कोई बड़ा इस तरीके का बना है, क्योंकि ये पूरी छानने वाला छन्नी है ना, इसके वजह से ये इस तरीके से बना है बड़ा छोटा। आपके पास अगर छन्नी हो बूंदी बनाने वाले तो आप उससे भी बना सकते हो। सारे बूंदी को इसी तरीके से छानने के बाद मैं पैन में चीनी का चाशनी को डाल दी हूँ और इसे अच्छे से हमें पका लेना है हाई फ्लेम पे। अभी आप देखिए इसमें अच्छे से उबाल आने लगा। तो अब हम इसमें डालेंगे सारे बूंदी जो हमने छान कर रखे हैं। तो इस तरीके से सारे बूंदी को हम इसमें डाल देंगे और इसके बाद हम इसे एक बार अच्छे से मिला लेंगे और इसे हम दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम पे पकाएंगे ताकि चीनी का चाशनी जो है ना बूंदी अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। तो दो मिनट तक हमें इसे पकाना है। तो अभी आप देख सकते हो दो मिनट के बाद ये पहले से थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। तो अभी हम इसमें डालेंगे काजू। तो यहाँ पे मैं छोटे-छोटे पीसेज में काजू को कट करके रखी हूँ और इसमें डाल देंगे। आप काजू के जगह जो लड्डू में डालने वाला खीरा का बिया आता है ना वो डाल सकते हो, लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ, मैं काजू ही डाली हूँ। आपको जो पसंद है वो आप डाल लेना। तो यहाँ पे देखिए ये बनकर रेडी है। तो इसे मैं एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर ली और इसे हम थोड़े टाइम के लिए ठंडा होने के लिए रहने देंगे। ठंडा होने के बाद मैं इसे बना रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से हाथ को हल्का सा मैं धो ली हूँ और इसके बाद हम लड्डू का शेप देकर इसे लड्डू बनाएंगे इस तरीके से। तो अभी थोड़ा सा गर्म है, इसकी वजह से ये थोड़ा सा गीला लग रहा है। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा ना तो बहुत ही अच्छे से लड्डू सेट हो जाता है। तो ये देखिए लड्डू का शेप बन गया है। तो इसे हम एक ट्रे में एक एक करके बनाकर इसमें रखेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसी तरीके से हमें सारे लड्डू को बना लेने हैं। तो अभी आप देख सकते हो सारे लड्डू बनकर रेडी है।
तो अब हम इसके ऊपर से थोड़ा सा पिस्ता कट करके रखी हूँ, उसे हम इस पे इस तरीके से ऊपर में चिपका देंगे ताकि लड्डू दिखने में और भी अच्छा लगे, है ना। या फिर आप खीरा का बिया भी डाल सकते हो, या फिर काजू का पूरा बाइट जो होता है वो भी आप आधा करके इस पे डाल सकते हो। आपको जो पसंद हो आप लड्डू के ऊपर चिपका सकते हो। तो देखा आप सबने, इंस्टेंट लड्डू बनकर रेडी है। तो बहुत ही इजी और सिंपल रेसिपी है। और अब मैं आपको इसे तोड़कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए परफेक्ट लड्डू बना है। अभी गर्म है ना, इसकी वजह से थोड़ा सा ये गीला लग रहा है, बट ये जब ठंडा हो जाएगा ना तो बहुत ही अच्छे से सेट हो जाता है। तो आप लोग बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा, फटाफट से आप लड्डू बनाइए, गणपति बप्पा को चढ़ाइए। तो बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर की हूँ। I hope कि आप लोगों को इंस्टेंट लड्डू की रेसिपी यानी कि मोतीचूर की लड्डू की रेसिपी पसंद आई हो। तो अगर आपको मोतीचूर की लड्डू की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, ताकि जो भी मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.